गुड इवनिंग दोस्तों, हम पढ़ रहे थे क्लास नाइन्थ का कॉन्स्टिट्यूशन डिज़ाइन सिविक्स का चैप्टर था। इसके प्रीवियसली हमने कुछ लेक्चर्स देखे हैं और उसके अंदर हमने कुछ चीज़ों के ऊपर बात की। क्या क्या बात की? बेसिक इंट्रोडक्शन लिया, कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन समझी, अपार्थाइड सिस्टम को समझा, उसके फीचर्स को पढ़ा, अपार्थाइड पॉलिसी का एंड कैसे हुआ ये जाना, इवन फिर हमने ये देखा कि नया कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना। नेल्सन मंडेला के ऊपर भी हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था प्रीवियस लेक्चर में। फिर हमने ये देखा कि किसी भी देश को कॉन्स्टिट्यूशन की नीड क्यों होती है, इन चार पॉइंट्स को हमने समझा था। फिर इसमें हमने ये भी देखा था कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन की नीड क्यों है, उसी चीज़ को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़े और हमने देखा कि भारत का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना प्रीवियस लेक्चर में। फिर हमने ये देखा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में क्या क्या फॉर्मेलिटीज़ हुई, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कैसे बनी, 50 साल, अब फिर ये क्वेश्चन आ गया कि 50 साल पहले जो कॉन्स्टिट्यूशन बना आज तक उसको कैसे चला रहे हैं हम, ये सारी बातें। फिर हमने ये देखा कि कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद में, हाँ अरे भाई ये तो हमने बताया नहीं कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन जब बना 50 साल पहले जो बना था आज भी हम फॉलो क्यों कर रहे हैं। हमने कुछ तीन उसके पीछे के क्लॉजेस दिए जिन क्लॉजेस के थ्रू ये प्रूव हुआ कि भाई उस टाइम पर जो बना था that was super. आज का जो टॉपिक होने वाला है that would be कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके फीचर्स क्या हैं, जो हमारा Indian Constitution है उसके फीचर्स क्या हैं, ये हमारा आज का टॉपिक होने वाला है। ठीक है, तो करें शुरू। सबसे पहली चीज, आपके कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर क्या हैं, तो हालांकि बहुत सारे फीचर हैं बट जो स्टेट किए हुए हैं आपके बुक के अंदर उसी को हम पढ़ रहे हैं कि उन्होंने आपके कुछ छह फीचर्स बताए। छह फीचर्स अप्रॉक्सीमेटली छह ही हैं, सात फीचर्स हैं। ठीक है, देखो पहला फीचर है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। अलग-अलग देश हैं, डेमोक्रेसी के अंदर भी सिस्टम क्या होता है, डेमोक्रेसी के अंदर मैक्सिमम टाइम मैक्सिमम नेशंस में ये देखा जाता है कि जो भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है उसके अंदर जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो जनता चुनती है। अब जनता चुनेगी तो कहीं ना कहीं उनको बैठना तो पड़ेगा। तो ऐसे यहाँ पर एक तो होता है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और एक होता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। अब जो लोग चुन रहे हैं, इमेजिन कीजिए कहाँ पर, जैसे अमेरिका में, तो अमेरिका में वहाँ पे प्रेसिडेंट के हाथ में है सब कुछ। हमारे यहाँ प्रेसिडेंट के हाथ में नहीं, हमारे यहाँ पार्लियामेंट के हाथ में है। तो हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसके अंदर दो हाउसेस बना रखे हैं हमने। ये जो हाउस है, एक हाउस हमारा कौन सा है जानते ही हो, लोकसभा, और दूसरा वाला कौन सा बच्चा, राज्यसभा।
ठीक है जी। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहां पे लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव को यहां भेजेंगे और यहां पर ये लोग मिलकर के उस देश को चलाने के लिए पॉलिसीज बनाएंगे, एग्जीक्यूशन करेंगे रूल्स का, और अगर एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहे हैं तो judiciary will take the decision against that person जो उसको फॉलो नहीं कर रहा है। So parliamentary form of government यहां पर लोग फॉलो करते हैं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है जहां से हमें हमारे देश का प्राइम मिनिस्टर मिलता है। आगे आ जाइए, जुडिशियल एक्टिविज्म। जुडिशियल एक्टिविज्म के अंदर ये बताया गया कि जहां पर, जैसे इमेजिन कीजिए, मैंने आपको अभी बताया लोकसभा, ठीक है, तो मैंने यहां पर आपको बता दिया लोकसभा। तो भाई कंडीशन समझो, ये जो लोकसभा है, इस लोकसभा से एक पर्सन निकलेगा और उस पर्सन के पास में सारी अथॉरिटीज होंगी, प्राइम मिनिस्टर मैंने कहा अभी। तो ये जो प्राइम मिनिस्टर है, ये प्राइम मिनिस्टर सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसकी पॉलिसीज या गवर्नमेंट कहीं मिसबिहेव तो नहीं कर रही है लोगों के साथ, या अपनी पावर का मिसयूज तो नहीं कर रही है, इन सब के लिए, इन सब के ऊपर जो third organ of the government कहलाता है, जिसको कहते हैं हम judiciary, that judiciary will be appointed. ठीक है, अब ये जुडिशरी का लेवल तुम जानते ही हो, जैसे सबसे पहले तो लोकल लेवल पे होता है, फिर आपके स्टेट लेवल पे होता है, और फिर होता है आपके सेंट्रल लेवल पे। ठीक है, सेशन कोर्ट्स होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं, सेशन कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एक कर सकते हो आप। उसके अलावा हाई कोर्ट्स होते हैं और उसके अलावा होते हैं आपके सुप्रीम कोर्ट। होता है आपका सुप्रीम कोर्ट, एक ही होता है। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, दे रिव्यू किसका, इन पॉलिसीज का, जो किसने बनाया है, डेमोक्रेसीज में बनाया गया है पार्लियामेंट के थ्रू। तो whatever the things are happening in nation, they will, that would be reviewed by the judiciary. तो जुडिशरी उनको रिव्यू करेगी एंड उसको फिर अगर देखा जाएगा कि वो सही है कि नहीं, अगर सही नहीं है तो उसको सही करने के लिए कहा जाएगा। ठीक है, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा फीचर बना रखा है, दैट इज वाई कुछ ऐसा है सिस्टम। ठीक है, आगे देखें। ओके, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है इतना बड़ा है, लेकिन सबसे बड़ी बात ये रिटन फॉर्म में है। उसकी एक एक क्लॉज, मैंने लास्ट क्लास में बोला था, एक एक शब्द, एक एक क्लॉज, एक एक, अ, रूल रेगुलेशन को डिस्कस किया गया है, डिबेट किया गया है और उसके बाद में उसको रिटन फॉर्म में लिया गया है। इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, आप सोचो इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन और उसको लिखना, उसको, अ, लोगों के सामने डिबेट करना और उस डिबेट को भी रिटन फॉर्म में रखना बहुत बड़ी बात है, सरप्राइजिंग है। इसीलिए ये हमारा फीचर बनता है कि we have written constitution. Next आ जाते हैं the directive principle of state policy. ये कई बार आप जब देखते हो, कई बार इसके बारे में आपने सुना भी है। तो directive principle of state policy क्या बोलती है? देखो, हमारे देश के अंदर हर एक स्टेट अलग-अलग है। अगर आप राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान स्टेट की अपनी खुद की इंपॉर्टेंस है। राजस्थान का जो स्टेट है वो कहीं ना कहीं ज्योग्राफिकली अलग है, उनकी खुद का खुद का इंपॉर्टेंस होता है। तो ऑब्वियसली ये स्टेट अपने बारे में सबसे अच्छे से जानता है। इस स्टेट का इकोनॉमिकल इस स्टेट का सोशल ऑर्डर जो है वो स्टेट काफ़ी अच्छे से जानता है, समझता है, रूल्स भी इसके हाथ में होने चाहिए। तो directive principle of state policy ये बताता है कि हर स्टेट गवर्नमेंट को अथॉरिटी होनी चाहिए कि वो अपना इकोनॉमिकल, अपना सोशल डेवलपमेंट कर सके, इसके लिए वो खुद पॉलिसीज बना सके। इन शॉर्ट, हालांकि काफ़ी डिटेल में है ये, लेकिन मैं सिंपल फॉर्म में समझाना चाह रहा हूँ आपको कि स्टेट अथॉरिटीज़ को, स्टेट गवर्नमेंट को अथॉरिटीज़ दी गई है कि वो अपने इकोनॉमिकल डेवलपमेंट के लिए, अपने सोशल डेवलपमेंट के लिए जो भी पॉलिसीज़ बनाना चाहते हैं, they can make themselves. ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है बेटा बाई कैमरल लेजिस्लेचर। टू टाइप की लेजिस्लेचर होती है। पहला जो लेजिस्लेचर का टाइप होता है वो होता है यूनिकैमरल, जहां पे जैसे अपनी सिंपल सी बात है, जहां पे दो हाउसेज ना होकर के एक ही हाउस हो, वो तो होता है यूनिकैमरल। जहां पे दो हाउसेज होते हैं वो होता है बाइकैमरल। समझ में आई बात? बाइकैमरल मैंने आपको अभी बताया और उसी के हिसाब से आपको ये पढ़ना भी है। देखो बाइकैमरल लेजिस्लेचर, फिर से बता रहा हूं एक बार, लेजिस्लेचर का मतलब जो लॉ बनाते हैं, तो लॉ बनाने वाले क्या, देखो सेंट्रल लेवल पे अगर अपन बात करते हैं तो सेंट्रल लेवल पे दो हाउसेज हैं लेजिस्लेचर के लिए, लोकसभा और राज्यसभा। लोअर हाउस और अपर हाउस। अब देखो बात समझना प्लीज, ये तो हो गया आपका सेंट्रल लेवल पे। बाइकैमरल लेजिस्लेचर जहां पे लॉ बनाने वाले जो ग्रुप होते हैं या लॉ बनाने वाली जो बॉडी होती है वो टू हाउसेज में डिवाइड होती है, वो तो होता है आपका बाई बाइकैमरल लेजिस्लेचर। और एक जगह होता है यूनिकैमरल जहां पर एक ही हाउस होता है। अच्छा, अब एक और चीज समझ लीजिएगा, स्टेट के अंदर भी सेम यही फंडा है, वहां पर भी लोअर हाउस और अपर हाउस वाला सिस्टम है, लोअर हाउस और अपर हाउस। मैक्सिमम स्टेट में हमारे यहाँ पर जो 28 स्टेट्स हैं इनमें से 5 स्टेट ऐसे हैं जहां पे बाइकैमरल लेजिस्लेचर है। कौन-कौन से हैं? यूपी, इसके अलावा बिहार, ठीक है, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश। भाई छः हैं, पांच नहीं छः, ठीक है, आंध्र प्रदेश, ठीक है, UP, MP, sorry UP, Maharashtra, Telangana, Andhra Pradesh, Bihar and Karnataka. पहले जम्मू एंड कश्मीर भी होता था इसमें, लेकिन क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी है तो वहां से इस चीज़ को हटा दिया गया है। बात समझें, कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, तो वहां पर है एम यूपी, महाराष्ट्र, बिहार, तेलंगाना, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश, ठीक है। और बाकी सब जगह तो यूनिकैमरल है। तो इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी टू हाउसेज हैं, सेंट्रल लेवल पे स्टेट लेवल पे अलग अलग डिवाइड किया, इसलिए बाई कैमरल लेजिस्लेचर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक फीचर। अच्छा, अगर आपको ये याद नहीं रहे तो ट्रिक्स के थ्रू इसको आप याद कर सकते हो और वो ट्रिक आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पर, ठीक है, चैनल पे आप अगर शॉर्ट्स को देखेंगे तो वहाँ पे आपको ट्रिक मिल जाएगी। नेक्स्ट देखिए, fundamental rights for the citizens. आप जानते हो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक बहुत अच्छा फीचर है कि हमारे यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स भी मेंशन किए गए हैं। हमारे यहाँ पे जितने भी सिटीजन्स हैं उनको ये राइट्स दिए गए हैं और अप्रॉक्सीमेटली हम जो ब्रॉडली फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो छह फंडामेंटल राइट्स हमें दिए गए हैं। फर्स्ट फंडामेंटल राइट है right to education, right to equality, right against exploitation, ठीक है, और एजुकेशनल एंड कल्चरल राइट्स, ओके, इसके अलावा right to choose the religion और लास्ट कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। ओके, तो ये छह फंडामेंटल राइट्स आपको दिए हैं सिटीजन्स को, जिससे कि उनकी इंपॉर्टेंस उनको लगे, महसूस हो और साथ ही साथ गवर्नमेंट अपनी पावर का मिसयूज ना कर सके, उनका एक्सप्लॉयटेशन ना कर सके। For that constitution has given this right. Okay, आ जाइए नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्या कहता है? नेक्स्ट कहता है quasi federal state. Quasi federal state, federal structure समझ लो इसको। फेडरलिज्म चैप्टर भी पढ़ते हैं आप तो उसमें भी आ जाएगा। फेडरल स्टेट का मतलब होता है जहां पे पावर डिवाइडेड हो, डिवाइड हो जाती है सेंट्रल में, साथ ही साथ वहां पर स्टेट्स भी होती है। सेंट्रल और स्टेट दोनों मिलके जहां काम करते हैं वो जो स्ट्रक्चर होता है दैट वुड बी फेडरल। ठीक है, तो फेडरल स्टेट वाला सिस्टम समझ में आ गया होगा। तो ये हमारे कुछ फीचर्स थे कॉन्स्टिट्यूशन के, जिसके अंदर हमने सबसे पहले देखा कि parliamentary form of government, judicial activism, written document, एक तरीके से डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसीज के, बाई कैमरल लेजिस्लेचर, सिटीजन्स को दिए हुए राइट और फेडरल स्ट्रक्चर। ये छह कुछ फीचर्स हैं आपको याद रखना है, सात फीचर्स हैं आपको ये याद रखना है, ठीक है, Indian_Constitution के। होपफुली इसमें तो कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं आपको। आगे बढ़ें, चलें आगे बढ़ के देखते हैं कि क्या है नेक्स्ट टॉपिक, वो है हमारा Preamble ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। ये भी सेम वैसा ही है कुछ। देखो बात समझना, Preamble क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन को जब शुरुआत की जाती है ना, कॉन्स्टिट्यूशन की शुरुआत में एक डिक्लेरेशन किया जाता है। इसको आपको अगर देखना है तो अपने मैथ्स की किताब खोलिएगा और मैथ्स की किताब के अंदर शुरुआती पेजेस को जब आप पलटेंगे तो पहले और दूसरे पेज में ही आपको एक फोटोग्राफ दिख जाएगी जिस पे लिखा होगा Preamble ऑफ Indian_Constitution. तो उसके अंदर ये चीज़ डिक्लेयर की गई है कि आज ये तारीख है और इस तारीख को हमारे कंट्री के लोगों को ये कॉन्स्टिट्यूशन बना करके दे रहे हैं। ठीक है, इस तरह का इंस्पिरेशन हमें मिला था अमेरिका से, और अमेरिका के बाद में मैक्सिमम कंट्रीज ने कॉन्स्टिट्यूशन की शुरुआत Preamble से ही की है। इंडिया ने भी ऐसा ही किया है। और इस, अ, Preamble के अंदर एक तरीके का अश्योरेंस होता है, एक तरीके का, अ, डिक्लेरेशन होता है कि हमने इस कॉन्स्टिट्यूशन को हमारे जो लोग हैं उनको हमने समर्पित किया है। Preamble is a kind of, प्रस्तावना हिंदी में कहते हैं इसको। अपन कविता वगैरह शुरू करते हैं ना, तो कविता वगैरह के अंदर जो उसकी मेजर हेडिंग होती है उसके अंदर सारी चीज़ें अपन लिख देते हैं। हिंदी में कवि, हिंदी में लिखते हैं ना अपन, रेफरेंस कॉन्टेस्ट इंग्लिश में लिखते हैं। और वैसा ही कुछ यहाँ पर भी है कि पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का जो निचोड़ है वो सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई है Preamble में। इसको आपको पढ़ना चाहिए और ये आपको कहाँ मिलेगा, आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के फर्स्ट और सेकंड पेज के अंदर ही। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Indian_Constitution एक लिविंग डॉक्यूमेंट के तौर पर, तुम जानते हो हमारे यहाँ पर ये जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया ये आज भी इसी तरीके का, इसी तरीके का एक फीलिंग हमारे को देता है कि हम ये निर्जीव होते हुए भी हमें हर बात के लिए अश्योर करता है। इसके रूल्स रेगुलेशंस हमें हर लाइफ के मोड पे कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हैं, हमें एक्सप्लॉइट होने से बचाते हैं, हमारे, हमारे राइट जो होते हैं वो बताते हैं। इसलिए इसको क्या है, लिविंग डॉक्यूमेंट भी कहा गया है। Those who have crafted this Indian_Constitution felt that it has to be in accordance with the people's aspiration and the changes in the society. They did not see it as the sacred or static or unalterable law. इसको ऐसा नहीं देखा जाए कि भैया ये कोई ऐसी सिचुएशन है इसको कभी ज़रूरत पड़े तो हम चेंज ही ना कर पाए। ठीक है, तो ये जो कंडीशंस हैं इसको आप ऐसे समझें कि इसने अपने आप को इतना सूदिंग बनाया है, इतना, इतना ईजी बनाया है कि जब ज़रूरत पड़े तो इसको अपन बदल भी सकें, और जब इसको हमें बदलना हो, चेंज करना हो तो एक सिस्टमेटिक फॉर्म में इसको हम बदल सकें, चेंज कर सकें। ऐसा ना हो कि एक बार रिजिड हो गया है और रिजिड होने के बाद एक बार बना के जो दे दिया बस दे दिया। लिविंग डॉक्यूमेंट है, सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को बदल सकता है। इस तरह का सिस्टम भी इसमें अडॉप्ट किया गया है। ठीक है, तो ये केवल रिटन डॉक्यूमेंट नहीं है। पहली चीज़ तो ऐसे समझो कि सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर मेंशन की गई है जो हमारे लाइफ से जुड़ी हुई है। दूसरी चीज़, जो भी चीज़ें पचास साल पहले इसमें लिखी हुई थी उसको इस इतना ईजी बनाया था, इतना सिंपल बनाया था कि अगर बदलाव की ज़रूरत होती है तो उसको बदल, बदला भी जा सकता है। ठीक है, that is why we can consider it as a living document. ठीक है, तो कुछ कंडीशंस थी, देखिए अगर जब हम इन चेंजेस को लेकर आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में तो उसको हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, और आज तक टिल डेट 104 अमेंडमेंट्स किए जा चुके हैं Indian_Constitution में। आपको ध्यान होगा मैंने कल की तारीख में आपको बताया था कि 2000 अप्रॉक्सीमेटली 2000 डिबेट्स के बाद में, मतलब डिबेट्स नहीं, 2000, अ, डिस्कशंस के बाद में वहाँ पर ऐसा कुछ हुआ, चेंजेस हुए थे कॉन्स्टिट्यूशन में 2000 से ज़्यादा। जो भी बताया ना मैंने, ये भी याद रख लेना, वो जो डिबेट्स थी उसके अंदर अभी, हाँ मुझे करेक्ट इसको करना ज़रूरी है कि जो 2000 में डिबेट्स बता रहा हूँ, डिबेट्स तो काफ़ी सारी थी, डिबेट्स जो कंटिन्यूसली चल रही थी ना, 166 सिटिंग्स थी, हर एक चीज़ के अंदर डिस्कशन किया जा रहा था।
ये 2000 चेंजेस लाए गए थे, 2000 टाइम्स चेंजेस लाए गए थे कॉन्स्टिट्यूशन को बनने से पहले। और यहाँ पे 104 जो अमेंडमेंट की बात की जा रही है, कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद सिचुएशन के हिसाब से इसके अंदर 104 अमेंडमेंट अब तक किए जा चुके हैं। कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले 2000 बार डिबेट जब हुई थी उस दौरान चेंज किए गए थे, और अब तक 104 बार कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद। कैसे होता है, क्या प्रोसीजर होता है, उसको एक बार यहां पर डिस्कस करते हैं कि क्या प्रोसीजर है इन अमेंडमेंट्स के लिए। तो पहला कैटेगरी देखो, तीन कैटेगरी में यहां पे डिवाइड किया है। जो पहली कैटेगरी है, इस कैटेगरी में बताया गया है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर अमेंडमेंट किया जा सकता है सिंपल मेजॉरिटी के साथ। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ऐसे समझना। सिंपल मेजॉरिटी, कोई भी ऐसी कैटेगरी जिसके अंदर आपको चेंजेस अगर लाने हैं तो you just need to have simple majority. Simple majority बोले तो 50%। The people must be with you approximately one by two, ठीक है, जो भी टोटल, uh, नंबर ऑफ पीपल वहां पर हैं उसके अंदर वन बाय टू, uh, पर्सन मौजूद अगर वहां पर हैं तो उसको सिंपल मेजोरिटी माना जाएगा and they can cast their vote, और उसके बिहाफ पे प्रेसिडेंट उसको क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। दूसरी कैटेगरी होती है बेटा जी जिसके अंदर हमें जरूरत होती है स्पेशल मेजोरिटी की, और ये जो स्पेशल मेजोरिटी होती है स्पेशल मुद्दों के लिए ली जाएगी। ऑफ कोर्स छोटे मोटे मुद्दे हैं उनको चेंज करना है तो जो गवर्नमेंट पावर में होती है तो उनके पास मेजोरिटी तो होती है, तो आसानी से वो बदलाव कर सकती हैं। लेकिन जहां पे बात आ जाती है स्पेशल मेजोरिटी की, वहां पे सिचुएशन बदल जाती है। स्पेशल मेजोरिटी का मतलब होता है two by three majority, total members जो हैं उनकी टू बाय थ्री मेजोरिटी। देखिए क्या है, सेकंड कैटेगरी अमेंडमेंट किया जा सकता है स्पेशल मेजोरिटी के साथ। जैसे अमेंडमेंट करना हो, कोई भी ऐसा बिल पास करना हो, तो each house of parliament the two by three majority of the member of the house present the voting and then send to the president for his consent. पहले तो यहां साइन किया जाएगा, टू बाई थ्री मौजूद होने चाहिए, उसके बाद में उसको भेज दिया जाएगा प्रेसिडेंट के पास सिग्नेचर के लिए। हो गया, यहां तक समझ में आ गया। अब आ जाओ भैया थर्ड कैटेगरी, इसको थोड़ा सा समझ लेना अच्छे से। The amendment is really difficult to pass. क्यों? क्योंकि जब स्पेशल मेजोरिटी तो आपने पार्लियामेंट में ले ली और उसके बाद में देखो क्या है, sum has to be approved by at least 50% of the state legislatures. ये वाला कितना टफ हो जाएगा। देश के अंदर जितने भी लेजिस्लेचर हैं, स्टेट के अंदर, स्टेट में जितने भी लेजिस्लेचर हैं उन सभी के अंदर से कम से कम 50% जो लेजिस्लेचर्स हैं उन लेजिस्लेचर्स की भी परमिशन होनी चाहिए इनके साथ। पहले तो पार्लियामेंट में टू बाय थ्री लेकर आओ, प्लस एटलीस्ट 50% लेजिस्लेचर्स का अप्रूवल आपके पास होना जरूरी है।
तब जाकर के इस तरह का कोई जो बिल होता है, इस तरह का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होता है वो किया जा सकता है। जैसे रिजर्वेशन की मैं बात करूं, रिजर्वेशन हटाना है अगर, तो रिजर्वेशन हटाने के लिए हमें इसी लॉ को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। और जैसे प्रेसिडेंट को हटाना है, प्राइम मिनिस्टर को हटाना है, तो उसके लिए इसको, और कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी नया कानून ऐड करना है, पुराने कानून के अंदर कोई बदलाव करना है तो इसकी तरफ से। तो ये वाला काफ़ी टफ होता है और ये वाले जो होते हैं कई बार देखे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये तो था हमारा कि कॉन्स्टिट्यूशन में कैसे अमेंडमेंट किए जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अच्छा, एक चीज़, एक चीज़, एक चीज़ पहले मैं वापस से आपको एक कंसेप्ट यहाँ बताना चाहूँगा, वो है हमारा मेकिंग ऑफ Indian Constitution. ये जो पॉइंट हमने पढ़ा, इसमें हमने अलग-अलग कुछ टॉपिक्स को डिस्कस किया। पहला हमने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशन बनने का रास्ता क्या था, फिर हमने देखा कि Indian Constitution को बनाने के लिए असेंबली बनाई गई थी, फिर हमने देखा कि जो असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उसको आज भी हम क्यों फॉलो कर रहे हैं, फिर हमने डिस्कस किया कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बन के रेडी हो गया तो उसके फीचर हमारे सामने क्या आए, और जब फीचर आ गए तो हमने ये भी देखा कि कॉन्स्टिट्यूशन को सब लोग समझ नहीं पा रहे हैं, तो इसके लिए एक सिंपल सा नोट सबको जारी कर दो, that would consider as the preamble, या एक प्रस्तावना जो पूरा ना पढ़ सको तो एक ही पेज में जो जो मिल रही है चीज़ें उसके थ्रू आप समझ जाओ कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती है और क्या दी गई है, क्या हमारे राइट्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं। इसके बाद में हमारा Indian Constitution आज तक एज अ लिविंग डॉक्यूमेंट क्यों कंसिडर किया जा रहा है, ये चीज़ भी हमने पढ़ ली है, ठीक है। आगे आ जाते हैं नए टॉपिक के साथ और वो है हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट्स। यहां से जो मैं आपको बताने वाला हूं ये सारी कुछ चीजें एक्स्ट्रा है एंड इन एक्स्ट्रा चीजों को आपको पढ़ना है, ठीक है। ये सारी कुछ चीजें एक्स्ट्रा है तो आप इसको अच्छे से समझें, हालांकि छोटी-छोटी चीजें बता देता हूं अभी। याद करो प्रीवियसली मैंने आपको बताया कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था तो 166 डेज की सिटिंग्स थी, लगभग 3 साल में 166 डेज वो बैठे और उन्होंने डिस्कस किया, हर एक वर्ड पे, हर एक, अ, अ, क्लॉज पे उन्होंने डिस्कस किया था, आप जानते ही हो। तो यहां देखो क्या कहा, every document presented, every word spoken in constituent assembly has been recorded and preserved. इसके बारे में मैंने पहले ही बताया था, उसको क्या कहा गया, डिबेट्स। ओके, और इन डिबेट्स को फिर इन्होंने क्या कर दिया, 12 बल्कि वॉल्यूम्स में प्रिंट कर दिया, जिससे कि लोगों को क्या पता चले, लोगों को पता चले कि किस लॉ को बनाने के लिए किन किन चीजों को एक्सेप्ट और किन किन चीजों को रिजेक्ट किया है, ठीक है। तो 12 बल्कि वॉल्यूम्स बनाए गए, इन सारी डिबेट्स को प्रिंट किया गया और आज भी ये मौजूद है अगर आप देखना चाहें तो। There are used to, these are, sorry, these are used to interpretate the meaning of constitution. इसी से हमें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक्चुअल में मतलब पता चलता है। Okay, last topic for the chapter, आ जाते हैं, समझते हैं क्या कहना चाह रहे हैं, देख लेते हैं। देखो भाई, इसने कहा कि अब जो Indian Constitution है वो हमें किस तरह से गाइड करता है, क्या फिलोसॉफीज हैं जो हम फॉलो कर रहे हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि कॉन्स्टिट्यूशन की हमारे लिए क्या फिलोसॉफीज हैं जिसके कारण से हम इसको फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे दो वे हम फॉलो कर रहे हैं। Philosophies of our constitution can be done in a two ways. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की फिलोसॉफीज को समझने के लिए दो फिलोसॉफीज को हम फॉलो कर सकते हैं। पहली फिलोसॉफी है ये वाली कि कुछ लीडर्स ने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के रिगार्डिंग अपने कुछ व्यूज दिए हैं, इन व्यूज को हम कंसीडर कर सकते हैं हमारा first way to understand the constitution. We can understand the overall philosophy of our constitution by reading views of some our major leaders. जैसे सबसे पहले श्री श्री महात्मा गांधी। देखो भाई क्या होता है, ये देखो इसमें कंडीशन है, he had spelled out what he wanted the constitution to do. An India in which there shall be no high class, no lower class of people, all communities shall live in a perfect harmony, no room for untouchability or curse of intoxication, drinks, drugs and women will free or enjoy the same rights as the man. Gandhi ji ने कहा कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन से वो क्या चाहते हैं, तो जस्ट ही वांटेड कि यहाँ पर कोई क्लास बैरियर ना हो, कम्युनिटी डिफरेंसेस ना हो, सारे लोग एक साथ मिलकर रहें, अनटचेबिलिटी जैसा कर्स जो हमारे देश में है वो ना हो, कोई अल्कोहलिक या ड्रग्स इस तरह की कोई जो बुरी आदतें हैं, नशे की जो आदतें हैं वो नहीं होनी चाहिए, और विमेन को भी उतना ही सम्मान, उतना ही राइट मिले जैसा कि किसी आपने मैन को दे रखा है देश में। तो ये सारी चीज़ें गांधी जी ने अपने थॉट्स फॉर कॉन्स्टिट्यूशन कन्वे की। बी आर अंबेडकर जी ने भी कुछ कहा कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। इन्होंने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन, बी आर अंबेडकर जो जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में अपना बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, तो उन्होंने बोला कि he often bitterly criticise Mahatma Gandhi and his vision. In the in his concluding speech to the Constituent Assembly, he stated his anxiety very clearly. भाई उन्होंने क्या कहा, गांधी जी ने कहा कि भाई ऐसा ऐसा कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में होना नहीं चाहिए, सब अच्छे से रहें, एक साथ रहें, अनटचेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, कर्स वर्स है, ऐसा सब कुछ बताए थे, कोई जगह नहीं होनी चाहिए इस तरह के डिफरेंसेस की। लेकिन उन्होंने बोला कि भाई सुनो, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जब स्पीच चल रही थी, उन्होंने अपनी स्पीच में इसको क्लियरली कहा कि in politics we will have equality, in social and economical life we will have inequality. तुमने जो कहा है, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, डिबेट हुई है इन सब के बाद में, आप पॉलिटिक्स में तो सबको इक्वालिटी दे दोगे, राइट टू वोट सबको दे दोगे, लेकिन जब बात आएगी सोशल लेवल पे उन सब चीज़ों को देखने की, इकोनॉमिकल लेवल में इन सब चीज़ों को देखने की, तो you will for sure have inequality among the people.
इसी कारण से आपको शायद याद होगा गांधी जी और उनके बीच में काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स थे। जब हमने क्लास टेंथ में जब आप इसको देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर डिस्कस किया गया था गांधी जी और अंबेडकर के बीच में काफ़ी लंबा चौड़ा, ठीक है, और उसके अंदर इन्होंने इन्हीं सब विजन्स पे बात की थी। पढ़ेंगे टॉपिक में जिसका नाम होगा पूना पैक्ट। तो देखेंगे क्या हुआ पूना पैक्ट में, will discuss about it in class tenth history chapter number 3 nationalism. एक और ऐसी बात है, जवाहरलाल नेहरू ने भी इनके बारे में कुछ कहा, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में भी। इनकी भी एक बहुत ही फेमस स्पीच है। उस स्पीच के अंदर उन्होंने ये बताया कि जब when the world sleeps India will awake to the life and freedom. दुनिया सो रही होगी, भारत जग रहा होगा, जिंदगी जी रहा होगा, फ्रीडम गेन कर रहा होगा। Freedom and power bring responsibility. The services of India means the services of millions who suffered. It means the ending of poverty, ignorance and disease and inequality of opportunity. The ambition of the greatest man of our generation has been to wipe every tear from every eye. इन्होंने भैया काफ़ी अच्छा अच्छा बोला, काफ़ी अच्छा अच्छा से यहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन ये बात आप जानते हैं कि जो कही भी बातें थी उनके टाइम पर आज तक पूरी नहीं हुई है। I am not criticising anyone, but यहाँ पर सिचुएशन यही है कि जो गांधी जी के थॉट थे, बी आर अंबेडकर के थॉट थे और जो जवाहरलाल नेहरू के थॉट है, कहीं ना कहीं इन थॉट्स को जिस हिसाब से वहाँ डिलीवर किया गया था वो अचीव हम नहीं कर पाए। No doubt we will achieve that. तो ये तो थे हमारे कुछ रिनोन लोगों के फिलॉसफीज, थॉट्स। अब दूसरा वे और देख लेते हैं। दूसरा वे क्या कहता है? We can understand overall philosophy of our constitution by reading the preamble of the constitution. आप उसको डिटेल में पढ़ लो या Preamble पढ़ लो। क्या है देखिए, the constitution begin with the short statement of its basic values. It's called preamble to the constitution. Preamble of the Indian Constitution guides us all the articles of Indian Constitution. एक तरीके से हमें गाइड करता है और एक तरीके से हमें, अ, बताता है कि हमें क्या-क्या चीज़ें मिली हैं इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के थ्रू, किन-किन लोगों ने दी है और क्या-क्या चीज़ें हम अब एंजॉय कर सकते हैं। मैंने पहले ही बताया इस चीज़ को ज़्यादा अच्छा हो गया कि आप पढ़ें। बाकी आपको यहाँ पर देखो फोटो भी दिखा रखी है मैंने, इस फोटो के थ्रू आप जान जाएंगे Preamble क्या होता है। ठीक है, आपको अपने टेक्स्ट बुक में दिख जाएगा, आप उसको एंजॉय करें, पढ़ें और समझें कि क्यों दिया हुआ है और उससे हमें क्या चीज़ समझ में आती है। So like this we have completed the chapter और बात करेंगे उसके एमसीक्यूज के ऊपर। आपके फर्स्ट टर्म का सिलेबस कंप्लीट हो गया है, हम शुरुआत करेंगे सेकंड टर्म के सिलेबस की। अब याद रखना एमसीक्यूज की सीरीज आपको करनी है, एमसीक्यू सॉल्व करना है अगर नाइन्थ में अच्छे मार्क्स लेकर आना है आपको टर्म एग्जाम्स में। साथ ही साथ हमें NTSE के लिए भी प्रिपेयर करना है, तो उसके प्रिपरेशन के लिए आपको इनको अच्छे से पढ़ना है। Syllabus completed, now we will approach to the next step. Next term syllabus का हम वर्क करेंगे। मैप वाला पोर्शन है वो भी मैं आपको बताऊंगा एक क्लास में, एक्स्ट्रा क्लास लेकर के।
तब तक आप इसको रिवाइज करें, प्रॉब्लम आए तो पूछें, एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करें। Thank you so much for joining the class.